Hello friends, welcome to my channel pot gardening. आज आपको अपने पर्पल हार्ट प्लांट के बारे में वीडियो लेकर आई हूँ। बहुत लोगों ने रिक्वेस्ट किया था कि मैम एक और वीडियो बनाइए, तो ये मेरा सेकंड वीडियो है। फ्रेंड्स, ये मैंने एक पॉट में लगा रखा है और ये बहुत अच्छी तरह ग्रोथ कर रहा है। इसको मैंने बहुत छोटी छोटी कटिंग्स लगाई थी, तीन चार लेकर, और ये तीन चार महीने में देखिए कितना अच्छा इसने लुक ले लिया है। पर्पल हार्ट प्लांट एक बहुत ही खूबसूरत डेलिकेट प्लांट है और ट्रेलिंग प्लांट है। ये आप इसे बास्केट में या ग्राउंड कवर के तौर पर अपने हेज बनाकर, बाउंड्री बनाकर अपने लगा सकते हैं और बहुत ही ब्यूटीफुल है, बहुत इजी टू मेंटेन प्लांट है, कोई ज़्यादा केयर की ज़रूरत नहीं पड़ती है। आप इसे कहीं भी अपने रूम में या बाहर कहीं भी इसे रख सकते हैं। चलिए बात करते हैं इसकी केयर और मेंटेनेंस की। पर्पल हार्ट प्लांट एक ऐसा प्लांट है जिसे आप अगर धूप में रखेंगे तो बहुत अच्छा कलर पर्पल निकल कर आएगा और बहुत अच्छी ग्रोथ होती है। और आप अगर इसे इंडोर रखेंगे या छाया में रखेंगे तो इसका जो पर्पल कलर है वो थोड़ा सा ग्रीन पड़ जाता है। फ्रेंड, ये मेरा एक्सपीरियंस है, मैं कोई बहुत प्रोफेशनल नहीं हूँ, मैंने ये खुद ग्रो किया है, तो जो एक्सपीरियंस मैंने देखे हैं वही मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। ये मैं अपने फ्रेंड के यहाँ से छोटी सी कटिंग लेकर आई थी जिसमें नोड, जैसे मनी प्लांट्स में नोड होते हैं ना, वैसे इसमें फ्रेंड्स नोड्स होते हैं। वो और नोड्स लेकर आप अगर ज़मीन में लगा देंगे तो ये वहीं से ग्रोथ करता है, फिर कुछ दिन बाद वहीं से और बेबीज़ निकलते हैं और ये घना होता चला जाता है। बहुत ही खूबसूरत प्लांट है, एकदम वेलवेटी टेक्सचर की लीव्स होती हैं, बस थोड़ा डेलिकेट है, अगर आप इसको ज़्यादा ज़ोर से छू दें या पेट या बच्चे तो ये टूट बहुत जल्दी जाता है, मगर उसमें भी कोई चिंता वाली बात नहीं है, आप उसको लगा दो कटिंग तो फिर से वो रीग्रो हो जाता है। फ्रेंड्स, इसकी बात करते हैं सॉइल की, तो सॉइल इसको वेल ड्रेन्ड सॉइल चाहिए जिसमें से पानी आराम से निकल जाए, थोड़ा मॉइस्ट रहे मतलब तो भी ठीक है, बट सॉगी नहीं होना चाहिए और जल्दी से निकल जाए, इसमें पानी रहना नहीं चाहिए क्योंकि उससे इसकी जड़ें ख़राब हो जाती हैं, रूट रॉट हो जाती है। तो आप इसमें पानी का बहुत ख्याल रखिए कि जब ऊपर की सॉइल आपको लग रही है ड्राई हो तो आप उसको पानी दे दें, मगर अगर आपका मिट्टी का है पॉट, क्ले का, तब तो आप इसे दे दें पानी, मगर अगर प्लास्टिक के पॉट में आपने लगाया है तो उसमें क्या होता है, कभी-कभी ऊपर की लेयर ड्राई दिखती है मगर अंदर गीला ही होता है। तो आप अच्छे से और अंदर जाकर मतलब फिंगर से देखिए कि पानी अगर अंदर तक नहीं है तो आप इसे पानी अच्छे से दे दें। फ्रेंड्स, माइंड मत करिएगा, इस पर थोड़ी सी बारिश की पानी बूंदें गिर गई थी तो इतना वेलवेटी है कि वो क्लीन नहीं होती हैं, तो इसलिए ये थोड़े से स्पॉट्स हैं, उसे आप माइंड मत करिएगा।
तो ये तो इसकी पानी रिक्वायरमेंट और सॉइल रिक्वायरमेंट की बात हो गई। फर्टिलाइज़र के लिए आप इसको शुरू में ही वर्मी कंपोस्ट या फिर गोबर की खाद डाल दें। प्रोपगेशन फ्रेंड्स, ये जो नोट्स एरिया मैं आपको दिखा रही हूँ, यहीं से इसकी रूट्स निकलती हैं। तो आप इतनी बड़ी कटिंग लेकर इसको या तो वर्टिकली कर दीजिए या फिर आप इसे हॉरिजॉन्टल प्लेस करना चाहते हैं तो दो तीन नोड आपके होने चाहिए, तो हॉरिजॉन्टल प्लेस कर दीजिए। फिर उन्हीं नोड से रूट्स निकलेंगी और न्यू प्लांट्स निकलेंगे। तो प्रोपगेशन भी बहुत ईजी है इसका फ्रेंड। सॉइल प्रोपगेशन, वाटर और फर्टिलाइज़र की बात हो गई। एक बार आप इसको गोबर की खाद मिला, जब लगाते समय मिट्टी में डाल दीजिए। फिर मैंने तो फ्रेंड कोई भी खाद नहीं डाली और माशाल्लाह बहुत अच्छा चल रहा है। मतलब ऐसा मैं इसे ओवरलुक ही रखती हूँ जनरली, जब मुझे लगता है बहुत ड्राई हो गई तो पानी दे देती हूँ। हाँ, बारिश के सीज़न में इसका थोड़ा मुझे ख्याल रखना पड़ेगा कि ज़्यादा इसको पानी ना मिले, तो मैं इसे ऐसे प्लेस में रख दूँगी जहाँ पानी ना मिले, धूप आए थोड़ी और पानी ना मिले। तो बारिश में फ्रेंड्स हमको प्लांट्स का ख्याल रखना ही पड़ता है। तो ये चीज़ है फ्रेंड्स। देखिए मैंने इसको एक और पॉट में कटिंग्स लगा दी थी तो वहाँ भी बड़ी अच्छी सी चल गई है। कई पॉट्स में मैं ऐसे फिलर के रूप में अगर कुछ भी छोटी मोटी टूटती है तो मैं लगा देती हूँ। तो उम्मीद करती हूँ आपको मेरा ये वीडियो बहुत पसंद आया होगा। कोई और इन्फॉर्मेशन आपको चाहिए तो कमेंट बॉक्स में लिखकर ज़रूर बताएं और मेरे चैनल से जुड़ने के लिए सब्सक्राइब ज़रूर करें। मिलती हूँ।